नमस्कार दोस्तों, Bihari Kitchen में आपका स्वागत है। तो आज लेके आए हैं बिल्कुल नया और अलग तरीके से बनाएँगे पोई का सब्जी। तो पोई को धो के हम काट लिए हैं और इसको पानी से छान लिए। देखिए अब जो है कढ़ाई गरम करे हैं, सरसों का तेल लेना है यहाँ पे। सरसों को तेल से स्वाद अच्छा होता है। और पाँच फोड़न पाँच फोड़न डालेंगे और एक प्याज और अच्छे से सोटे करेंगे इसको। उसके बाद जो है दो से तीन आलू, यहाँ पे हम उबला हुआ आलू ले रहे हैं। आप चाहे तो कच्चा आलू छील के काट के ले सकते हैं, उससे भी टेस्टी बनती है सब्जी इसका। ये हमारे बंगाल और बिहार का रिमिक्स बोले तो मिक्स वेजिटेबल, इसमें और भी बहुत सारी सब्जियाँ डाल के भी बनती है, बट हम आज यहाँ पे आलू और पोई का ही बना रहे हैं। ये बहुत ही टेस्टी होता है चावल के साथ खाने के लिए। तो इसको हम दो से तीन मिनट यहाँ पे थोड़ा सा भुनेंगे। ये बहुत ही जल्दी जो है ये गल जाती है सब्जी, ज़्यादा टाइट नहीं, क्योंकि पत्ता अगर इसमें रहेगा तो स्वाद अच्छा लगेगा। और स्वाद अनुसार हम यहाँ नमक ले रहे हैं और ढक दिए। और मसाला ले लिए, काजू है, काली मिर्च, धनिया, जीरा, अदरक, सूखी मिर्च और प्याज और लहसुन, और इसको हम अच्छे से पीस लिए हैं। और यही मसाला यहाँ पर हम डाल रहे हैं, बिल्कुल घर का मसाला, बाहर से कोई मसाला नहीं लिए हैं। और अच्छे से हम इसको यहाँ पर दस से पंद्रह मिनट भून के इसको, और उसके बाद जो है इसमें पानी हम ऐड कर देंगे। अब फिर से दस से पंद्रह मिनट आप इसको ढक के सिझाएंगे और रेडी है आपका सब्जी चावल के साथ खाने के लिए। तो गर्मा गर्म जो है चावल के साथ दाल चावल और ये सब्जी हम परोस रहे हैं। और इसी के पत्ते से हम ये देखिए कचड़ी भी बनाए हैं, जो कि बहुत ही स्वादिष्ट होता है। इसका लिंक भी हम डाल दिए हैं, आप देख लीजिएगा। ये सारा सब्ज़ी, पूरा खाना दोपहर का हमारा बन के रेडी है। तो टेस्टी टेस्टी बिहारी स्टाइल का सारा खाना, बिहार बंगाल का रिमिक्स है ये। तो लुत्फ़ उठाइए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कीजिएगा। इसी तरह घर का खाना अगर पसंद है तो हमारे चैनल पर बने रहिए, लाइक सब्सक्राइब करते रहिए, हमें सपोर्ट कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।